नमस्कार, स्वागत है आपका बिहार की खबरों में। मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल। राजभवन और बिहार की नीतीश सरकार के बीच दूरियाँ देखने लगी हैं। आपको बता दें कि प्रदेश में विश्वविद्यालय में भ्रष्टाचार की मिल रही शिकायतें इसकी मुख्य वजह मानी जा रही है। राजभवन और सरकार के बीच दूरियाँ तब दिख गई जब मंगलवार को राजभवन में एक सम्मान समारोह को राज्य सरकार का कोई प्रतिनिधि शामिल होने नहीं आया, जबकि शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी को इसमें शामिल होना था। जानकारी के मुताबिक राजभवन में चांसलर अवार्ड समारोह का आयोजन किया गया था, जिसमें पाँच शिक्षक और छह विद्यार्थी दो महाविश्वविद्यालय के ही ललित नारायण और मिथिला विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर एसपी सिंह को राज्यपाल फागू चौहान ने सम्मानित किया और इस कार्यक्रम में बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी को भी शामिल होना था, लेकिन कार्यक्रम से उन्होंने किनारा कर लिया और ना ही शिक्षा विभाग की ओर से कोई अधिकारी नहीं पहुँचा है। और इसके साथ ही आपको बता दें कि इसकी वजह मौलाना मजहर को बताया जा रहा है। आपको बता दें कि इसको लेकर भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पत्र लिखा गया था और बताया गया था कि सीएम को लिखे पत्र में कुदुम ने ही विश्वविद्यालय के प्रभारी कुलपति रहे प्रोफेसर सिंह और भूमिका की जाँच की मांग की थी। प्रोफेसर कुद्दूस ने ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पत्र लिखकर आरोप लगाया था कि कर्मचारियों और कॉपी के फर्जी भुगतान के लिए उन पर दबाव बनाया जा रहा है। उन्होंने उत्तर पुस्तिका खरीद मामले का खुलासा करते हुए कहा कि पहले सात रुपए प्रति कॉपी की दर से लखनऊ के बीके डेटर्स में ही छपाई जाती थी। कार्यकारी कुलपति एसपी सिंह ने इसे बढ़ाकर अब सोलह रुपए प्रति कॉपी कर दिया है और एक लाख साठ हजार कॉपी का ऑर्डर दे दिया है। और जब कॉपी छप आई तो फिर अट्ठाईस रुपए प्रति कॉपी का बिल भेजा गया। आपको बता दें कि राजभवन में शिक्षा मंत्री ने ही कार्यक्रम में जो थे उससे किनारा कर लिया है। आपको ये भी जानकारी दे दें कि राजभवन से ही नीतीश सरकार ने दूरियाँ बना ली हैं। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पार्टी कार्यालय में लगे 6.5 टन के लालटेन का अनावरण करने वाले हैं। कार्यालय में संगमरमर के पत्थर से बनी लालटेन का निर्माण कराया गया है। छह टन भारी लालटेन का निर्माण पार्टी कार्यालय में उसी स्थान पर कराया गया है जहां पर सालों से झंडोत्तोलन होते रहे हैं। और इतना ही नहीं, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू यादव चार साल बाद पार्टी के दफ्तर आने वाले हैं। इधर बांका उप कोषागार में भी अवैध निकासी मामले में मंगलवार को लालू यादव की पेशी हुई है और अब इसकी अगली तारीख 30 नवंबर को निर्धारित कर दी गई है। इस बीच राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश कार्यालय में भी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के स्वागत में ही तैयारी पूरी हो चुकी है।
पार्टी कार्यालय में बने 6.5 टन वाले लालटेन को फाइनली टच दिया जा चुका है। इस लालटेन का अनावरण पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव करने वाले हैं। पार्टी के मुख्य द्वार के साथ साथ पूरे पार्टी कार्यालय की सफाई और रंग रौनक की भी जानकारी दी गई है। दरअसल पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू यादव करीब चार साल से भी ज्यादा समय के बाद अब प्रदेश कार्यालय में आने वाले हैं। लालू यादव के चैम्बर को भी सजाया गया है। आपको बता दें कि लालू यादव पिछले बार साल 2017 में ही पार्टी के स्थापना दिवस समारोह में जुलाई महीने में प्रदेश कार्यालय में पहुंचे हुए थे और उसके बाद चारा घोटाला मामले में उन्हें रांची जाना पड़ा था। और आपको ये भी बता दें कि वे जेल चले गए, जिसके बाद जेल से आने के बाद ये पहला मौका होगा जब लालू प्रसाद यादव प्रदेश कार्यालय पहुंचेंगे। यही वजह है कि यहाँ जोर शोर से तैयारियां चल रही हैं। जानकारी तो ये भी है कि लालटेन संगमरमर के पत्थर से बना हुआ है। व्यवस्था इस तरह की होगी कि इसमें रोशनी हमेशा रहेगी। इसके लिए गैस या तेल की व्यवस्था भी की जाएगी ताकि इसकी लौ हमेशा जलती रहे। कार्यालय में 11 फीट ऊंची संगमरमर के पत्थर से बनी लालटेन का निर्माण नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी प्रसाद यादव और प्रदेश राजद प्रदेश आपको बता दें कि अध्यक्ष जगदानंद सिंह की देखरेख में किया गया है। इन दिनों बिहार में पंचायत चुनाव हो रहे हैं और इस दौरान कई जगह से हिंसा की भी खबरें आ रही हैं। इस बीच पूर्वी चंपारण जिला में चुनाव हारने वाले मुख्य प्रत्याशी पर ग्रामीणों के साथ मारपीट का आरोप लगा है। मामला चकिया प्रखंड की सागर पंचायत का बताया जा रहा है। प्राजित आपको बता दें कि मुख्य प्रत्याशी ने भी अमरेंद्र के घर से घुसकर ही उस पर जानलेवा हमला कर दिया। लाठी डंडा, लोहे का रॉड और चाकुओं से हमला कर अमरेंद्र सिंह को जख्मी कर दिया गया है, जिसका वीडियो भी वायरल हो चुका है। घटना को लेकर अमरेंद्र सिंह ने थाने में आवेदन देकर सात नामजद समेत 20 लोगों के खिलाफ मामला भी दर्ज करवा दिया है। जख्मी अमरेंद्र ने कहा है कि घटना के वक्त थाना को फोन किया गया, लेकिन पुलिस नहीं पहुंची। वहीं स्थानीय लोगों की मदद से ही अमरेंद्र सिंह को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया और घटना के कई घंटे बाद ही गंभीर रूप से जख्मी अमरेंद्र सिंह इलाज कराने के बाद थाना पर गए और उन्होंने प्राथमिकी दर्ज कराई। पीड़ित के मुताबिक पुलिस से सुरक्षा की मांग भी की गई है, साथ ही आरोपियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की भी मांग की गई है।
भ्रष्टाचार के आरोपी कुलपति को राज्यपाल फागू चौहान ने राज्य के बेस्ट वीसी के अवार्ड से सम्मानित किया है, जबकि उन पर लूट और खसोट करने का भी आरोप लगाया गया है। इसको लेकर सीएम नीतीश कुमार को एक पत्र भी लिखा गया है। सुरेंद्र प्रसाद सिंह फ़िलहाल ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं। उन्हें राजभवन में सम्मानित किया गया। और आपको ये भी बता दें कि मौलाना हक अरबी फारसी विश्वविद्यालय के वर्तमान वीसी प्रोफेसर कुद्दुस के नाम से ही पूर्व प्रवासी वीसी प्रोफेसर सुरेंद्र प्रसाद सिंह पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया था। उन्होंने सीएम नीतीश को लिखे पत्र में लिखा है कि उन्हें 19 अगस्त 2021 को यूनिवर्सिटी में ही वाइस चांसलर के तौर पर ज्वाइन करना था और उस ज्वाइन से पहले ही वहाँ पर पहुँच गए थे, लेकिन रजिस्ट्रार डॉक्टर मोहम्मद हबीबुर ने रहमान ने ही अज्ञात कारणों से उन्हें ज्वाइन करने में 23 अगस्त तक की देरी कराई। इस बीच ही सुरेंद्र प्रसाद ने कई फैसले किए और जिसमें लाखों रुपए की अनियमितता हुई। दो गुने दामों में लखनऊ की एजेंसी को आंसर शीट में छापने के लिए टेंडर दिए गए और इसके साथ ही पटना की एक एजेंसी के ज़रिए आपको बता दें नियुक्ति भी आर्थिक अनियमितता की गई है और इसके अलावा अन्य मदों के भी पर्दे पे पीछे लूट का खुला खेल चल रहा है। बिहार में भी कई जिलों में किसान को पराली जलाने की सूचना कृषि विभाग को पहुँच रहा है। लगातार कृषि विभाग किसानों के बीच जाकर पराली नहीं जलाने को लेकर जागरूक कर रहे हैं और कई जिलों में विभाग ने किसानों और इसको लेकर कार्रवाई भी की है। कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने कहा है कि पराली जलाने की समस्या तब से शुरू हो गई जब से किसान पूरी तरह से किसान नहीं रह गए। उन्होंने कहा कि किसानों को हम लोग पशुपालन के लिए जागरूक करने की कोशिश कर रहे हैं। पहले के किसान खेती के साथ साथ पशुपालन भी करते थे, लेकिन अभी अधिकांश किसान जो हैं वो पशुपालन करना छोड़ दिया गया है और यही कारण है कि खेतों में पराली बच जाती है। उन्होंने साफ-साफ कह दिया कि किसान जब मवेशी पालन करने लगेंगे, निश्चित तौर पर ही पराली जलाने की व्यवस्था जो चली आ रही है वो बंद हो जाएगी। इसको लेकर कृषि विभाग जागरूकता अभियान भी चला रहा है और राज्य सरकार लगातार किसानों को मवेशी पालन करने के लिए अनुदान भी दे रही है। जरूरत है कि ज्यादा से ज्यादा किसान कृषि कार्य के साथ-साथ मवेशी पालन करें और इसको लेकर भी लोग उन्हें जागरूक कर रहे हैं।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक सप्ताह पहले ही शराब को लेकर समीक्षा बैठक की और इस बैठक में सीएम ने मौजूद सभी पुलिस अधिकारियों को निर्देश दिया कि बिहार में किसी भी तरह की शराब की नहीं बिकनी चाहिए। अगर किसी भी थाना अंतर्गत शराब बरामद होती है तो ऐसे में वहां के थाना प्रभारी को बख्शा नहीं जाएगा। और इस फरमान के बाद से ही बिहार पुलिस एक्शन में है और बिहार के सभी जिलों में भी पुलिस ताबड़तोड़ छापेमारी कर रही है। छापेमारी में प्रतिदिन अवैध शराब की बरामदगी भी हो रही है। आपको बता दें कि इस शराब के धंधेबाज भी पकड़े जा रहे हैं। बिहार की राजधानी पटना में अवैध देशी शराब की खेप बेचने वाले और पीने लगातार छापेमारी की जा रही है। इसी कड़ी में ही कदम कुआं थाना क्षेत्र के दिनकर गोलबंबर में मौजूद अंबेडकर भवन में कदम कुआं थाना के एसआई मुकेश कुमार के नेतृत्व में 30 लीटर देशी शराब और 20 लीटर विदेशी शराब के साथ तस्कर को भी गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दें कि जानकारी दी गई है कि वरीय अधिकारी के निर्देश पर लगातार शराब पीने और पिलाने वाले और पिलाने वाले लोगों के विरुद्ध छापेमारी की जा रही है। बिहार में जन अधिकार पार्टी के संरक्षण पप्पू यादव ने इन दिनों पूर्णिया के सीमांचल में हो रही हत्यारों पर बयान देते हुए कहा कि बिहार सरकार लुटेरों को लेकर मैराथन बैठक कर रही है। बिहार में हो रहे पंचायत चुनाव से पहले हत्या का सिलसिला शुरू हो गया है और ये सिलसिला पंचायत चुनाव खत्म होने के बाद भी चलता रहेगा। बिहार सरकार के कार्यकाल में शराब माफिया, बालू माफिया, जमीन माफिया, टेंडर माफिया और बोलबाला है। आपको बता दें कि अब एक नया ड्रग माफिया जुड़ गया है। पप्पू यादव पिछले दिनों हुए पूर्णिमा का सदर थाना क्षेत्र के सोरा नदी में मिले युवक के शव, जिसकी पहचान सौरभ के रूप में हुई थी, वो पूर्णिया सिटी निवासी था और पप्पू यादव सौरभ के घर पहुंचे और उसके माता-पिता को अपनी संवेदना जाहिर की। उन्होंने कहा कि सौरभ की हत्या हुई है और वो पुलिस और वरीय पदाधिकारियों के मिलकर उसके हत्यारों की गिरफ्तारी की मांग करेंगे। और इसके साथ ही पप्पू यादव ने कहा कि अगर सौरभ के मोबाइल फोन के कॉल डिटेल को निकाला जाए कि वो अंतिम बार किससे बात किया था, तो अलग-अलग अगल-बगल के लगे सीसीटीवी कैमरों को भी खंगाला जा सकता है और पुलिस आसानी से उसके हत्यारों तक पहुंच सकती है। पप्पू यादव ने पूर्णिया के आईजी से मोबाइल पर बात कर निष्पक्ष जांच करवाने की भी बात कही है। उन्होंने कहा कि सौरभ की बेरहमी से हत्या की गई है और लगभग एक सप्ताह बीतने के बाद भी पुलिस उसके हत्यारों तक नहीं पहुंच पाई है। और उन्होंने कहा कि सौरभ के परिवार के साथ ही वो खड़े हैं और बहुत जल्द ही उसके परिवार को इंसाफ दिलवा कर रहेंगे।
कांग्रेस ने शराबबंदी, महँगाई और अन्य मुद्दों को लेकर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस दौरान नेताओं ने कहा कि आज बिहार में शराबबंदी कानून मजाक बनकर रह गया है। झारखंड कांग्रेस के बड़े दिग्गज नेताओं में भी मौजूदगी वहाँ पर देखी गई है। आपको बता दें कि नेताओं ने प्रेस से बात करते हुए कहा है कि चाहे बिहार की नीतीश सरकार हो या केंद्र की मोदी सरकार, हर मोर्चे पर दोनों सरकार विफल है। कांग्रेस नेताओं ने कहा कि बिहार में शराबबंदी कानून है और इसके बावजूद हर जगह शराब बिक रही है। पहले तो लोग शराब दुकान पर जाकर खरीदते थे, लेकिन अब शराब महँगे दाम पर होम डिलीवरी हो रही है, जो कि पुलिस प्रशासन की सहमति से ही बिक रहा है। अभी हाल ही में देसी शराब की वजह से मोतिहारी, गोपालगंज समेत कई जगहों पर 40 से ज्यादा लोगों की जानें चली गई हैं। इन मौतों का जिम्मेदार बिहार की सरकार है। नेताओं ने कहा कि बिहार समेत देश भर में महँगाई चरम पर है। जब कांग्रेस की सरकार थी तब विपक्ष में बीजेपी सिलेंडर को लेकर प्रदर्शन करती थी। आज पेट्रोल और डीजल 100 के पार बिक रहा है। जो गैस सिलेंडर कांग्रेस के जमाने में 400 रुपए में मिलता था, वो अब 1000 के से ऊपर हो चुका है। उज्ज्वला योजना का दावा करने वाली सरकार गरीबों का भी ख्याल नहीं रख रही। हरनौत थाना क्षेत्र के पुवारी गाँव में खेत की आरी को लेकर हुए विवाद में एक किसान की हत्या कर दी गई। इस घटना में किसान पर कुदाल से वार कर उसे मौत के घाट उतार दिया गया। सूचना के बाद मौके पर पहुँची पुलिस और मामले की जांच में जुट चुकी है और मृतक की पहचान पोआरी गाँव निवासी भोला सिंह के पुत्र नीपू के रूप में हुई है। आपको बता दें कि ग्रामीण का कहना है कि किसान अपने पिता के साथ आलू रोपने के लिए खेत में गया हुआ था और जहाँ आरी विवाद में गाँव के ही दो चार लोगों ने मिलकर उसे पकड़कर कुदाल से ही काटकर हत्या कर दी, जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो गई। बाद में स्थानीय ग्रामीणों की सूचना पर हरनौत थाना पुलिस मौके पर पहुँची और पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए बिहार शरीफ सदर अस्पताल में भेज दिया है। और घटना को लेकर पीड़ित के पुत्र सौरभ कुमार ने बताया कि करीब 10 साल से ही इस कार्य को लेकर विवाद होता आ रहा है और हैबिट को लेकर भी उन्होंने कहा है कि उसके पापा और उनके दादा खेत पर आलू रोपा करते थे और तभी आरी का विवाद बढ़ते बढ़ते कहासुनी हो गई और बाद में बढ़ते बढ़ते इस आरोप में मारपीट शुरू हो गई। उन्होंने बताया कि उनके गाँव के राजन सिंह और सतीश सिंह अन्य लोगों ने मिलकर उसके पिता की हत्या कर दी है। हालाँकि हत्या के बाद आरोपी गाँव के ही एक मकान में छुपा हुआ था, जहाँ पुलिस ने परिजनों की निशानदेही पर ही उसे घर से निकालकर गिरफ्तार कर लिया है। वहीं इस मामले में सदर डीएसपी डॉक्टर सिबली निमामनी ने कहा है कि आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है, अन्य की गिरफ्तारी के लिए टीम लगी हुई है। आरोपी को जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
भारत एकमात्र ऐसा देश है जहां हर धर्म और जाति के लोग रहते हैं और हर धर्म के अपने रीति रिवाज भी होते हैं और हर किसी के रीति रिवाज भी अलग-अलग ही होते हैं। और भारत में तमाम तरह की धार्मिक परंपराएं हैं, जिनमें से एक परंपरा ऐसी है जिसे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। तो चलिए एक ऐसी ही अनोखी परंपरा के बारे में आपको बताते हैं। देखिए ये खास रिपोर्ट।
भारत में कई धर्म के लोग रहते हैं और सबके रीति रिवाज भी अलग अलग होते हैं। यहाँ तमाम तरह की धार्मिक परंपराएं और रीति रिवाज देखने को मिलते हैं। इनमें से कुछ परंपराएं इतनी अजीबोगरीब होती हैं कि जिनके बारे में सुनकर आश्चर्य भी होता है। तो चलिए आज आपको ऐसी ही एक अनोखी परंपरा के बारे में बता देते हैं, जिसके बारे में सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। हिंदू धर्म में देवी देवताओं की पूजा को लेकर तरह तरह की परंपराएं निभाई जाती हैं। ऐसी ही एक परंपरा पश्चिम बंगाल के हुगली जिले के चंदन नगर में निभाई जाती है। ये परंपरा ऐसी है कि इसके बारे में सुनकर आपको यकीन नहीं होगा और इस परंपरा के अनुसार पुरुष साड़ी पहनकर पूजा करते हैं। जी हाँ, महिला नहीं बल्कि पुरुष साड़ी पहनकर देवी माँ की पूजा करते हैं। सबसे ज्यादा हैरानी की बात तो ये है कि ये परंपरा साल दो साल से नहीं बल्कि पिछले दो सौ उनतीस सालों से निभाई जा रही है। तो चलिए अब आपको बताते हैं इस अनोखी परंपरा के बारे में। दरअसल पश्चिम बंगाल के चंदन नगर में इस परंपरा के दौरान माँ जगद्धात्री की पूजा की जाती है। इस दौरान घर की महिलाएं नहीं बल्कि पुरुष साड़ी पहनकर माता की पूजा अर्चना करते हैं। हर साल की तरह इस बार भी चंदन नगर का नजारा काफी अद्भुत था। इस बार भी पूजा के दौरान पुरुषों ने साड़ी पहनकर माँ जगद्धात्री की सिंदूर और पान से आराधना की। बांग्ला संस्कृति में सदियों से ही माँ जगद्धात्री की पूजा के दौरान अलग-अलग नजारा देखने को मिलता है। इस दौरान पुरुष साड़ी पहनकर और सिर पर पल्लू डालकर माँ जगद्धात्री की पूजा अर्चना करते हैं। हर साल ये बहुत ही मोहक दृश्य होता है। पूजा के दौरान इस शानदार नजारे को देखने के लिए मंडप परिसर के भीतर और बाहर सैकड़ों श्रद्धालु जमा रहते हैं। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि इस परंपरा की शुरुआत कब, कैसे और क्यों हुई थी। दरअसल पूजा कमेटी के संचालक बताते हैं कि आज से लगभग 250 साल पहले बंगाल के राजा कृष्णचंद्र दीवान दाताराम सूर की बेटी का घर चंदन नगर के गौरहाटी में था, जहां पर मां जगद्धात्री की आराधना होती थी। बाद में आर्थिक तंगी के कारण राजा की बेटी ने इस पूजा को तेतुलतल्ला जगद्धात्री पूजा के रूप में इलाके के लोगों को हस्तांतरित कर दी। उस समय राजा और जमींदार परिवारों में महिलाओं के लिए पर्दा प्रथा का प्रचलन था। किसी भी सामाजिक कार्य में हिस्सा लेने के लिए महिलाओं को इजाजत नहीं दी जाती थी।
पश्चिम बंगाल की संस्कृति में ये परंपरा अंग्रेजों के शासन के समय से चली आ रही है। इस अनोखी पूजा के बारे में ये भी कहा जाता है कि करीब दो सौ उनतीस साल पहले जब अंग्रेजों का शासन था, तब शाम ढलने के बाद अंग्रेजों के डर से महिलाएं घर से नहीं निकलती थी। उस दौरान घर के पुरुष साड़ी पहनकर मां जगद्धात्री की पूजा करते थे और इसके बाद तो ये एक परंपरा बनकर चल निकली और तभी से पुरुष साड़ी पहनकर देवी मां की पूजा अर्चना करते हैं। Special report, Aaryaa news.
फिलहाल बिहार की खबरों में इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप जुड़े रहिए Aaryaa News के साथ।